नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष सिन्हा आप सबका स्वागत करता हूं अपने इस नए चैनल में जिसका नाम है Stock Learning. दोस्तों, आज मैं जो वीडियो बना रहा हूं वो मैं इस बात पे वीडियो बना रहा हूं कि काफ़ी लोग जो नए हैं शेयर मार्केट में, जो भोले भाले इन्वेस्टर हैं, उनके साथ काफ़ी Fraud होता है। कभी ऑपरेटर Fraud करते हैं, कभी कोई यूट्यूबर उनको गलत जानकारी दे करके और गलत शेयर में उनका पैसा लगा करके और उनके साथ जो है वो धोखा होता है। तो आज मैं कुछ चीज़ें बताऊंगा जो कि आपको क्या ध्यान में रखना है और शेयर मार्केट में जब आप आए हैं तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है, वरना आपके पैसे डूब जाएंगे और लोग आपके भोलेपन का, आपके सीधेपन का, आप नए हैं इसका नाजायज़ फ़ायदा उठाएंगे। तो अभी हम देखेंगे कि मार्केट में होता क्या है, कैसे कैसे लोग किस कौन कौन सा तरीका अपनाकर नए नए निवेशकों को लूटते हैं, कैसे उन्हें मार्केट में गलत गलत शेयर में फंसाते हैं और क्या करते हैं। अभी हम आज इस पे चर्चा। दोस्तों, किसी ने कहा है कि जब तक सीधे और भोले भाले लोग इस दुनिया में हैं तब तक मक्कारों और धोखेबाजों को खाने और कमाने में कोई मुश्किल नहीं होगी। So as long as the straight and gullible people are in this world, there will no there will be no difficulty in eating and earning the flies and traitors. तो ऑब्वियस है कि अगर आप जो जो भी धोखेबाज लोग होते हैं, चालाक लोग होते हैं, वो सीधे साधे लोगों को ही अपने जाल में फंसाते हैं। तो आज हम उस पर ही बात करेंगे। तो जो सबसे पहला है वो क्या है कि लोग क्या करते हैं, पंपिंग एंड डंपिंग करते हैं। पंपिंग का मतलब हुआ वो जो है, जैसे हम लोग साइकिल में हवा भरते हैं, पंप करते हैं, हवा ट्यूब के अंदर जाती है, वैसे ही वो पंप करके शेयर मार्केट में शेयर का प्राइस जो है वो ऊपर की ओर उठाते हैं और बाद में वो डंप कर देते हैं, मतलब वो सारा का सारा अपना शेयर जो है वो निकाल देते हैं। दूसरे तरह के जो लोग होते हैं वो क्या करेंगे, आपको टिप्स प्रोवाइड करेंगे, इंट्राडे, बीटीएसटी, कि आज इस कंपनी का शेयर खरीद लो और शाम तक ये जो है सो इसमें पंद्रह परसेंट बढ़ जाएगा, आज आप इस कंपनी का शेयर खरीद लो, दो तीन दिन में इसका टारगेट जो है वो इतना पहुंच जाएगा। तो ऐसे ऐसे करके वो अपनी दुकान चला रहे हैं और वो आपको इसके बदले में आपसे कुछ चार्ज करते हैं, वो सर्विस चार्ज लेते हैं और उनको इससे कोई लेना देना नहीं है कि आपका शेयर जो है, आपका पैसा जो है वो बनता है या आप पैसा इसमें खोते हैं, आपका नुकसान होता है। उनको बस अपने जो उन्होंने सर्विस बना रखी है कि मैं महीने का इतना लूंगा या साल का इतना लूंगा, उनको सिर्फ उससे मतलब रहता है और किसी चीज़ों से मतलब नहीं रहता है। तो इन इन लोगों से भी कैसे बचना है, आज हम इस पे बात करेंगे। उसके बाद कुछ यूट्यूबर्स भी हैं हमारे भाई जो कि फेक वीडियोज अपलोड करते हैं यूट्यूब पर और आपको बड़े बड़े सपने दिखाएंगे कि इस शेयर में लगाओ ऐसा हो जाएगा, ये धमाका वो धमाका, आप ये मल्टी बैगर स्टॉक है तो आप इसमें दो रुपया लगाओगे, दो सौ पाओगे, दो सौ लगाओगे, दो लाख पाओगे, ये बड़े बड़े सपने आपको दिखाते हैं। और जो बेचारे सीधे साधे मेरे भाई हैं वो उस यूट्यूब को देखते हैं, उस वीडियो को देखते हैं और देखने के बाद फिर वो उनके चक्कर में कहीं तो फंस भी जाते हैं, जो बेचारे नए होते हैं। क्योंकि ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ये मैं उन लोगों को टारगेट कर रहा हूँ जो इन सब चक्करों में फंस जाते हैं। बाकी जो हमारे समझदार भाई हैं, जो चालाक हैं, जो बहुत पुराने निवेशक हैं, उनको इन चीज़ों से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो भली भांति जानते हैं कि मार्केट क्या है, मार्केट में कैसे काम होता है, कैसे लोगों को फंसाया जाता है। तो ये मेरा वीडियो मेरे उन नए भाइयों के लिए है जो अभी अभी साल भर छः महीना हुआ है, अभी मार्केट में आए हैं। और दूसरी बात यह है कि अभी उन्होंने पहली बार ये गेम देखा है, पेनी स्टॉक, पेनी स्टॉक का उन्होंने नाम सुना होगा, अभी वो पेनी स्टॉक में आए हैं, अभी वो ऑपरेटर का गेम देख रहे हैं, तो आप अभी काफ़ी ज़्यादा वो इन चीज़ों में फंसे हुए हैं, मुश्किल में है, ये उनके लिए वीडियो है। उसके बाद एक गलती जो है वो मेरे मित्रों की भी होती है, भाइयों की भी होती है, जो नए निवेशक है वो भी गलती ये करते हैं कि जो भी न्यूज़ वो देखते हैं उसको वो वेरीफाई नहीं करते कि ये न्यूज़ जो है कितना ऑथेंटिक है, कितना, कितनी सत्यता है इसके अंदर, कितना सही न्यूज़ है, ये भी उनको चाहिए। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं। और दोस्तों सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि मेरे जो, मेरा जो पिछले वीडियो था वो आप लोगों ने काफ़ी सराहा है, बहुत पसंद किया है और बहुत लोगों ने तो सब्सक्राइब भी किया है। तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप मेरा वीडियो जो है वो सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ वो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए। और दूसरी चीज़ है कि आप जिस तरह से लाइक कर रहे हैं, लाइक करते रहें। हाँ, अगर आपका कोई फीडबैक है, कोई कंसर्न है, या मुझसे कहीं पे कुछ छूट गया है या गलती हो गई है या मैंने कोई गलत एनालिसिस कर दिया है, तो वो भी आप मुझे कमेंट में लिख करके बताएं। तो तो यहाँ पे हम देखते हैं कि पंपिंग एंड डंपिंग क्या होता है। तो pumping and dumping generally operators लोग करते हैं। करते क्या है, पहले वो कोई पेनी स्टॉक चुनेंगे। पेनी स्टॉक का मतलब होता है वो स्टॉक जो बहुत ही कम प्राइस पे, मतलब दस रुपया के अंदर ट्रेड कर रहा हो। तो ऐसे तो पेनी स्टॉक का कोई वैसा डेफिनेशन होता नहीं है। कुछ लोग बोलते हैं पचास के नीचे का जो भी होता है, पचास रुपये से नीचे का जो भी स्टॉक होता है वो पेनी स्टॉक होता है। कोई कहते हैं बीस पच्चीस रुपये से नीचे का जो स्टॉक होता है वो पेनी स्टॉक होता है। मगर बीस पच्चीस रुपये से नीचे तो आपको कई स्टॉक मिल जाएंगे। जैसे आप I D F C first bank का देख लीजिए, अभी वो अठारह उन्नीस रुपया पे ट्रेड कर रहा था। आप आर वी एन एल देख लीजिए, रेल विकास निगम लिमिटेड, वो भी सत्तर रुपये पे ट्रेड कर रहा था। तो वो पेनी स्टॉक की कैटेगरी में नहीं आता है। तो मेरा अगर डेफिनेशन पेनी स्टॉक के बारे में है कि वो स्टॉक जो आईसीयू में जैसे पेशेंट होता है उस तरीके से वो पड़ा हुआ है, सांस ले रहा है, किसी तरीके से जिंदा है, वो उसको मैं पेनी स्टॉक मानता हूं। तो ऑपरेटर्स क्या करते हैं पंपिंग एंड डंपिंग के लिए कि सबसे पहले वो एक पेनी स्टॉक चुनते हैं।
अब क्या करते हैं वो? वो उस पेनी स्टॉक में काफ़ी बल्क क्वांटिटी में, काफ़ी हैवी क्वांटिटी में उसका इक्विटी खरीदते हैं। मतलब बहुत ज़्यादा उस कंपनी का शेयर जो है पाँच करोड़, सात करोड़, आठ करोड़, दो करोड़, यानी जितना भी उसका जो शेयर कैपिटल है उसके अकॉर्डिंग वो काफ़ी ह्यूज अमाउंट में वो शेयर खरीदते हैं। अब क्या करते हैं वो? अब वो क्या करते हैं कि उन्होंने अब शेयर खरीद लिया, काफ़ी बॉटम लेवल पे उन्होंने शेयर खरीद लिया। अब वो मार्केट में उस कंपनी के बारे में र्यूमर जो है वो फैलाना शुरू कर देते हैं और खासकर वो ऐसे स्टॉक को चुनते हैं जो स्टॉक अभी या तो एनसीएलटी में कोई उसका बीडर आया है या फिर वो स्टॉक में अगर बैंक पे का बहुत ज़्यादा डेट है, लोन है उस कंपनी के ऊपर, तो वो क्या करते हैं कि वो लोगों को बताते हैं अगर बैंक ने कुछ लोन कम कर दिया या कुछ लोन राइट ऑफ कर दिया तो वो लोगों को बताते हैं अब कंपनी का जो है वो लोन इतना कम हो गया, अब तो कंपनी दौड़ेगी, अब कंपनी के ऊपर जो है वो लोड काफ़ी कम है इंटरेस्ट देने का, अब इसका प्रॉफिट ज़्यादा होगा, फिर ये करेगी वो करेगी, मतलब आपको हर तरीके से। और वो र्यूमर जो है और हर जगह पे र्यूमर कोशिश करते हैं कि वो पेपर में भी आ जाए, कोशिश करेंगे। वो काफ़ी यूट्यूबर्स होते हैं जो उनको काफ़ी यूट्यूबर्स काफ़ी उनको सपोर्ट करते हैं, वो यूट्यूबर्स को कांटेक्ट भी करते हैं और वो बताते भी हैं कि हाँ आप किस टॉपिक पे आपको ये वीडियो अपलोड करना है, क्या करना है। और दूसरी बात यह है कि सोशल मीडिया जो हमारा जो आप लोगों ने देखा होगा कि हमने बहुत सारे ग्रुप्स बना, बना, बनाए रखे हैं। जो भी हमारे पास स्टॉक है, किसी ने आलोक इंडस्ट्री का बनाया, किसी ने बिरला कैपिटल बिरला टायर्स का बनाया है, किसी ने ऑप्टो का बनाया, ब्राइटकॉम का बनाया, रिलायंस कम्युनिकेशन का बनाया, रिलायंस पावर, मतलब पचासों सब लोगों ने अपना अपना जिसका जिसका जहां जहां होल्डिंग है, जिस जिस इक्विटी में होल्डिंग है, उन्होंने अपना बनाया हुआ है। तो ये क्या करते हैं, इनके जो गुर्गे हैं, मैं गुर्गे बोलूंगा, इनके जो आदमी हैं वो हर ग्रुप में रहते हैं और हर ग्रुप में वो क्या करेंगे कि हमेशा जब उनको पंपिंग करना होगा या मार्केट को ऊपर करना होगा तो हमेशा मैसेज करेंगे बाई करो बाई करो, ये सौ रुपया क्रॉस करेगा, दो सौ क्रॉस करेगा, ये करेगा वो करेगा, और काफी भोले भाले इन्वेस्टर उसमें फंस जाते हैं। तो इस तरीके से ये क्या करते हैं, ये र्यूमर उड़ाते हैं। अब ये क्या करते हैं, अब उसके बाद जब र्यूमर उड़ता है उसके बाद जो बेचारे भोले भाले जो इन्वेस्टर्स होते हैं अब वो लालच में आते हैं कि स्टॉक को बाई करना चाहिए। उसमें भी पेनी स्टॉक चुनते हैं, क्यों? क्योंकि तीन रुपए का, चार रुपए का, पांच रुपए का स्टॉक है, बीस पैसे का स्टॉक है, पचास पैसे का स्टॉक है। तो ये लोग देखते हैं कि चलो रिलायंस में तो हम ज्यादा ले नहीं सकते, टीसीएस का शेयर तो ज्यादा ले नहीं सकते क्योंकि वो काफी महंगा है, दो हजार के रेंज में शेयर है, ये दो रुपए तीन रुपए का शेयर मिल रहा है तो ये पांच हजार भी उठा लोगे तो दस हजार में अपना काम हो जाएगा। तो जो ऑपरेटर्स होते हैं उनकी नजर पेनी स्टॉक्स पे होती है और प्लस ऐसे इन्वेस्टर्स पे होती है जो पेनी स्टॉक में इन्वेस्ट कर सके। तो ये क्या करते हैं, ये उनको काफी लालच देते हैं, न्यूज र्यूमर ये सब स्प्रेड करके कि ये बहुत अच्छा स्टॉक है, आप इसमें पोजीशन बनाओ। तो जो नए इन्वेस्टर है वो बेचारे लालच में आ जाते हैं। उसके बाद क्या होता है, वो शेयर खरीदते रहते हैं, कुछ इधर से ऑपरेटर भी सपोर्ट करते हैं और पंपिंग का काम स्टार्ट रहता है और शेयर प्राइस जो है वो धीरे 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 ऊपर जाता रहता है।
उसके बाद क्या होता है कि जैसे ही जो शेयर का प्राइस है एक लेवल पे, जैसे इन्होंने तीन रुपए का शेयर खरीदा, वो बारह रुपए पे पहुँच गया अब। तो ऑपरेटर्स ने तो तीन का खरीदा था, अब शेयर बारह पे, यानी उनको फोर हंड्रेड परसेंट का मुनाफा हो गया। तो जैसे ही पीक पे जाता है, वो अपना सारा का सारा जो उनका शेयर है, इक्विटी है, जो उन्होंने खरीदा था दो करोड़, तीन करोड़, वो जो है, वो दो तीन दिन पहले ही से वो हल्का हल्का निकालना शुरू करते हैं, वो अचानक से नहीं करते। वो धीरे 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 दो करोड़ का है तो वो आज उन्होंने बीस लाख बेच दिया, कल पच्चीस लाख बेच दिया। तो क्या होता है कि जो इन्वेस्टर्स हैं उनको समझ में भी बात नहीं आती है कि ऑपरेटर माल निकाल रहे हैं। उनको तो लगता है कि प्राइस ऊपर जा रहा है, इसका मतलब काफी ज्यादा स्कोप है, काफी ग्रोथ है, और वो बेचारे इसी गलतफहमी में और खरीदते जाते हैं। और खरीदते क्या है, वो ऑपरेटर का माल ही खरीदते जाते हैं। ऑपरेटर माल बेच रहा होता है धीरे धीरे और वो धीरे धीरे माल खरीद रहे होते हैं। और जब ऑपरेटर देखता है कि अब काफी निकल गया मेरा होल्डिंग, तो ये एक बार वो पूरा का पूरा माल डंप कर देता है। तो तीन रुपये में उसने जो शेयर खरीदा था उसको उसने बारह रुपये में डंप कर दिया, चार सौ परसेंट प्रॉफिट कमाया। उसके बाद वो वहाँ से निकल जाता है और जो बेचारे इनोसेंट इन्वेस्टर्स हैं वो बेचारे फिर हाथ मलते रह जाते हैं, क्योंकि अब उस स्टॉक में एलसी लगता है, लोअर सर्किट लगता है, अब कोई खरीदने वाला नहीं है, और उसके बाद न्यूज भी अचानक से जो है वो आनी बंद हो जाती है, कहीं से आपको कुछ दिखाई भी नहीं देगा। फिर वो निगेटिव स्टार्ट होगा सारा कुछ कि मैं फंस गया, मैं ये हो गया, मैं बर्बाद हो गया, मगर ऑपरेटर तो अपना गेम करके चले जाते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से जो बेचारे इनोसेंट इन्वेस्टर होते हैं उनको जाल में फंसाया जाता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं कि आगे और क्या गेम होता है। तो अब और आगे देखिए कैसे करते हैं ऑपरेटर जो है पंपिंग एंड डंपिंग। होता क्या है कि वो बल्क में शेयर बाई करते हैं, उसके बाद वो मार्केट में जो है वो र्यूमर फैलाते हैं, उसके बाद इसमें नए नए इन्वेस्टर्स भी आते हैं, वो पुश करते रहते हैं, तो ये पंपिंग होती रहती है, बाई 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 का माहौल बना हुआ रहता है, बाई बाई बाई। और देखिए आप शेयर प्राइस ऊपर जा रहा है, बाई हो रहा है, बाई हो रहा है, बाई हो रहा है, और ये देखिए आपकी शेयर प्राइस जो है, जब ये आप ये ग्रीन देख रहे हैं, मतलब कि जैसे ही वो पीक पे पहुँच गया, जैसे ही वो बिल्कुल उसका जो बोलते हैं ना 52 वीक हाई, तो जैसे ही वो हाई पे पहुँच गया, उसके बाद ऑपरेटर्स क्या करते हैं, सारा का सारा माल अपना सेल कर देते हैं और मार्केट आप देख रहे हैं मार्केट डाउन हो जाता है। और बेचारे जो जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो फंस जाते हैं जाल में, वो ट्रैप हो जाते हैं, और जो ऑपरेटर हैं वो अपना माल बेच करके निकल जाते हैं। तो जो मार्केट इनको बुलिश नजर आ रहा था वो मार्केट जो है एक्चुअल में बुलिश कभी था ही नहीं, उसे बुलिश बनाया गया था, और ये जो है सो ऑपरेटर का काम यहाँ पे हो जाता है। अब देखिए, अब ऑपरेटर जो है वो होता क्या है, कैसे काम करता है ऑपरेटर, कुछ इसके बारे में भी बात करें। मैं एक कहानी सुना रहा हूं आप लोगों को, आप लोगों ने, आप लोगों में से बहुत से लोग इस कहानी को जानते भी होंगे मेरे भाई, लेकिन ये उन लोगों के लिए है जिन्होंने कभी सुना नहीं होगा, तो मैं अब उनकी बात कर रहा हूं। होता क्या है, होता यह है कि आप किसी गाँव में रहते हैं, आपके गाँव में एक आदमी आता है और आपके गाँव में बहुत सारी बकरियाँ हैं, तो वो आदमी आकर के बोलता है, यार एक काम करो, आप ना मुझे सौ बकरी दे दो, सौ बकरियाँ मुझे दे दो पचास रुपए के प्राइस से, मैं आपको पाँच हजार रुपये देता हूँ, आप मुझे बकरियाँ दे दो। आप उसे सौ बकरी दे देते हैं। फिर वो बोलता है, यार मैं तो जा रहा हूँ, लेकिन एक सप्ताह के बाद फिर आऊँगा, एक सप्ताह के बाद मुझे दो सौ बकरी चाहिए और इस बार मैं सौ रुपये के रेट से ले लूँगा बकरी। तो आप कहते हैं कि भाई मैंने तो अपने गाँव की सारी बकरियाँ बेच दी, अब मैं क्या करूँ? तो आप फिर अगल बगल के गाँव में पता करते हैं, वहाँ अगर बकरी आपको जहाँ भी बकरी मिले आप बकरी को खरीद कर आप देखते हैं कि अरे अगर मुझे साठ रुपये में भी मिले, सत्तर रुपये में भी मिले, तो भी तो वो बंदा आएगा अगले सप्ताह में और मुझसे बकरी लेकर के जाएगा सौ रुपये के रेट से। तो अगर मैं सत्तर रुपये के रेट से भी पड़ोसी के गाँव से लेता हूँ तो मुझे तीस रुपये का फायदा है एक बकरी पे। तो आप क्या करते हैं, किसी तरीके से बकरी का इंतजाम कर लेते हैं पड़ोसी के गाँव से और आप लेकर के चले आते हैं। अगले सप्ताह वो ऑपरेटर, वो बंदा आता है और वो क्या करता है, वो आदमी कि आपको सौ रुपया देता है और दो सौ बकरी आपसे ले लेता है। दो सौ बकरियाँ लेने के बाद वो ये कहता है कि अभी मुझे और बकरी की जरूरत है, मैं अगले सप्ताह और आऊँगा, इस बार मैं तुम्हें ईच जो पर बकरी जो है वो दो सौ रुपये दूँगा, एक बकरी का दो सौ रुपये दूँगा और मुझे अगले बार कम से कम जो है वो तुमसे तीन सौ बकरियाँ चाहिए। अब आप क्या करते हैं, अब आप ये सोचते हैं कि भाई अब तो पड़ोसी का गाँव में भी बकरी नहीं है, चूँकि वहाँ से भी मैंने बकरी ले लिया, अब क्या करूँ? तो आप अपने नाते रिश्तेदार परिवार जो भी हैं वहाँ भी पता करते हैं और किसी तरीके से आप जो है सो कुछ बकरियों का इंतजाम करते हैं, तीन सौ बकरियों का लेकर के आते हैं। अगले सप्ताह वो बंदा आता है और वो, हाँ उसने कहा था कि मैं डेढ़ सौ रुपये दूँगा, तो अगले सप्ताह वो बंदा आता है, डेढ़ सौ रुपये आपको देता है और तीन सौ बकरी लेकर के वो बंदा चला जाता है। ठीक है, फिर वो बंदा बोतला, बोलता है कि मैं अगले सप्ताह भी आऊँगा आपके पास और मैं दो सौ रुपये के रेट से चार सौ बकरी लेकर के जाऊँगा, मुझे अब चार सौ बकरी की जरूरत है। अब आप क्या करते हैं, आप कहते, आप सोचते हैं मैं कहाँ से करूँ, क्या करूँ, तो फिर और आप दूर दूर जाकर के कहीं ना कहीं से आप बकरी का इंतजाम करते हैं कि भैया मुझे अगर डेढ़ सौ में भी मिल जाता है तो मैं बकरी खरीद लूँगा, क्योंकि वो आदमी तो दो सौ रुपये में खरीद रहा है, अगले सप्ताह आएगा मेरे गाँव में, तो, तो आप बकरी का इंतजाम जो है उससे करते हैं। अब वो आदमी बोलता है कि मैं ऐसा करूँगा, आप मुझे जितनी भी बकरी है मुझे चाहिए, क्योंकि मुझे, मेरे पास जो है वो काफी ज्यादा ऑर्डर आया हुआ है बकरियों का, मैं, मुझे चाहिए किसी तरीके से, मैं बकरी सप्लाई नहीं कर पा रहा हूँ, तो गाँव वालों एक काम करो, जितनी भी बकरी है मुझे दो और मैं तुम्हें चार सौ रुपए के रेट से बकरी दूँगा।
अब आपने तो पड़ोसी के गाँव से भी बकरी ले लिया, वहाँ भी बकरी नहीं है। आपने अपने परिवार के यहाँ से भी बकरी ले लिया, वहाँ भी नहीं है। आप, आपके पास जो बकरी थी वो आपने शुरू में ही दे दिया। आप दूर दराज से कहीं से खोज खाज के बकरी लाए थे, वो भी बकरी आपने उसको बेच दी। अब आपके पास बकरी है ही नहीं, आप परेशान हैं, परेशानी में पड़े हुए हैं कि भाई अगले सप्ताह में वो बंदा फिर आएगा हमें और चार सौ रुपये के रेट से मुझे बकरी जो का एक बकरी का चार सौ रुपया देगा, अब मैं क्या करूँ, कहाँ से बकरी लाऊं, आप इसी उधर उधर में। पर अचानक से एक दिन क्या होता है कि आपके गाँव में एक बंदा एक हजार बकरी लेकर के आता है, तो और तीन सौ रुपये के रेट से वो बकरी बेचना चाहता है। तो आप देखते हैं कि अगले सप्ताह तो वो आदमी आएगा, वो चार सौ रुपये के रेट से सारी बकरियाँ ले लेगा और ये तीन सौ रुपये के रेट से मुझे बकरी बेच रहा है तो मैं इससे खरीद लूँ और अगले सप्ताह जो आदमी आएगा उसको चार सौ रुपये के रेट, रेट से बेच दूँ, तो मुझे एक बकरी पे सौ रुपये का फायदा होगा। तो आप क्या करते हैं, उससे सारी बकरियाँ खरीद लेते हैं तीन सौ रुपये के रेट से, आप उससे पूरे एक हजार बकरी खरीद लेते हैं और आप उस आदमी का जिसने आपको कहा था कि मैं अगले सप्ताह आऊंगा और आपको चार सौ रुपये के रेट से मैं बकरी खरीदूंगा, आप उस आदमी का इंतजार करते हैं, मगर वो आदमी अगले सप्ताह नहीं आता है। क्यों नहीं आता है? क्योंकि आप देखिए हुआ क्या था कि वो जो आदमी जिसने आपको तीन सौ रुपये के रेट से एक हजार बकरी बेची, वो ऑपरेटर का ही आदमी था और उसने जो आपको एक हजार बकरी दिया, वो आप देखिए यहाँ पे कि आपने ही उसे एक बार एक सौ बकरी, एक बार दो सौ बकरियां, एक बार तीन सौ, एक बार चार सौ, ऐसे करके हजार बकरी जो आपने उसे बेचा था, उसने वही हजार बकरियां आपको बेच दिया वापस और बेच करके वो निकल गया। यानी जो हजार बकरी वो आपसे डेढ़ लाख रुपए में लेके गया था, वही हजार बकरी अब आपको वो तीन लाख रुपए में बेच के आपकी ही दी हुई बकरियां और वो आपको ही बेच करके चला गया। आपको उसने डेढ़ लाख में एक हजार, मतलब डेढ़ लाख रुपया देकर आपसे एक हजार बकरी लिया था उसने, अब वो तीन लाख रुपया लेकर के और उसने आपको बकरी दे दी। देखते देखते उसने क्या किया कि आपसे डेढ़ लाख रुपए का फायदा कमा लिया। तो ऑपरेटर ऐसे काम करते हैं और इनको बोलते हैं ऑपरेटर। मेरे ख्याल से अब आपको बात कुछ समझ में आ गई होगी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। अब देखिए अभी क्या होता है कि पंपिंग और डंपिंग के लिए जैसा मैंने बताया कि जो ऑपरेटर्स होते हैं वो सबसे पहले पेनी स्टॉक्स चुनते हैं। तो अभी आप लोगों ने देखा होगा कि पेनी स्टॉक्स की भरमार हो चुकी है, पता नहीं कहां कहां से पेनी स्टॉक निकल के आ रहा है। उसमें काफी स्टॉक्स हैं, जैसे आप देखिए बिरला टायर्स है जो आज, ये आज का डेटा है, अट्ठाईस रुपया पंचानवे पैसा पे ट्रेड कर रहा था, लास्ट ट्रेडिंग प्राइस है इसका। वोडाफोन आइडिया आठ रुपया पंचानवे पैसा पे, ये सारे पेनी स्टॉक। रिलायंस पावर तीन रुपये पैंतालीस पैसे पे, ऑप्टो सर्किट दस रुपये पचासी पैसे पे, ब्राइटकॉम छह रुपये नब्बे पैसे पे, बजाज हिंद शुगर छह रुपये पंद्रह पैसे पे, सुजलॉन एनर्जी लिमिटेड चार रुपये पचास पैसे पे, जेपी पावर एक रुपये अस्सी पैसे से, ये आज का रेट है ये सारा कुछ, ठीक है। तो ये जो सारे हैं ये ऑपरेटर से काफी पसंदीदा स्टॉक्स हैं ये। इसके अलावा और भी बहुत सारे हैं, मैंने यहाँ पे लिखा नहीं, जैसे ऊर्जा एनर्जी है, ऊर्जा ग्लोबल है, फिर आपका उत्तम वैल्यू स्टील्स है, बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं। आपका एक अभी लगातार यूसी लगा रहा है, रिलायंस कम्युनिकेशन भी लगा रहा है, हालाँकि पता नहीं उसको लोग क्यों खरीद रहे हैं, मेरे पास जो जानकारी है वो तो कुछ और ही है, मुझे तो लगता ही नहीं है कि रिलायंस कम्युनिकेशन कोई कंपनी भी अभी है या रहेगी, पता नहीं लोग क्यों खरीद रहे हैं, ठीक है, सबका अपना अपना जो है एनालिसिस करने का ढंग है, मैं कुछ नहीं बोल सकता। तो ये सारे पेनी स्टॉक्स है। अब आप देखिए इन सब पे ऑपरेटर्स की नजर है, कहाँ से इतने सारे पेनी स्टॉक्स आ गए आलोक के बाद, ठीक है। अब आप देखिए इनका हाई प्राइस देखिए आप, बिरला टायर पैंतालीस रुपया सत्तर पैसे से नीचे अट्ठाईस रुपया पंचानवे पैसे पे आ चुका है, यानी ऑपरेटर ने यहाँ गेम खेल लिया। वोडाफोन आइडिया बारह रुपये साठ पैसे से आठ रुपये पंचानवे, बारह रुपये साठ पैसे कैसे, मैंने फिर एक बार बोला वो र्यूमर स्प्रेड करते हैं। आप सभी लोगों को याद होगा वोडाफोन में उन्होंने र्यूमर स्प्रेड किया था कि गूगल जो है वो वोडाफोन में स्टेक लेने वाली है। कल क्या है एजीएम की मीटिंग में, जो रिलायंस की जो एजीएम मीटिंग हुई उसमें क्या हुआ कि वो जियो के साथ कोलैबोरेशन कर रहा है, ना कि वोडाफोन के साथ कर रहा है। तो ये र्यूमर था, <laughs> र्यूमर, र्यूमर फैलाकर उन्होंने बारह रुपए, साढ़े बारह रुपए तक शेयर को पहुँचा दिया और ऑपरेटर अपना काम कर गए, ठीक है जी। रिलायंस पावर चार पचासी तक गया, वहाँ ऑपरेटर ने गेम खेला, आज तीन पैंतालीस पे है। ऑप्टो सर्किट उन्नीस रुपया साठ पैसा पे, हालाँकि ये चौदह जुलाई को इसका रिजल्ट आया है, रिजल्ट इसका जो है वो पॉजिटिव नहीं आया है, लेकिन रिजल्ट आने के एक दो दिन पहले से ही ये जो था वो इसका शेयर प्राइस गिर रहा था। क्यों? क्योंकि ऑपरेटर इतने पावरफुल होते हैं और इतने सोर्सफुल होते हैं, उनका इतना अच्छा नेटवर्क होता है, इतना अच्छा कॉन्टैक्ट होता है, उन्हें पहले पता होता है कि किस कंपनी का रिजल्ट कितना आने वाला है, वो पता कर लेते हैं। और पहले से ही और ऑप्टो सर्किट जो लगातार अपर सर्किट में जा रहा था उसको लोअर सर्किट में आना शुरू हो गया, तो उन्नीस रुपया साठ पैसा से अब दस रुपया पचासी पैसे पे आ गया। ब्राइटकॉम को देखिए बारह पांच से अब छह नब्बे पे आया। मैंने सारे जो हैं ये स्टॉक सब में पंपिंग एंड डंपिंग की गई है। बजाज हिंद शुगर आठ तीस से छह रुपये पंद्रह पैसे पे आ गया। सुजलोन एनर्जी छह पांच से चार रुपये पचास पैसे पे ट्रेड कर रहा है। जेपी पावर दो रुपये तीस पैसे से एक रुपये अस्सी पैसे पे ट्रेड कर रहा है। तो कहने का मतलब यह है कि सब में पंपिंग हुई, उसके बाद डंपिंग हुई। जो बेचारे इनोसेंट इन्वेस्टर हैं वो फंसे हुए हैं, गलती उनकी है क्योंकि वो स्टडी नहीं करते इन सब कंपनी के बारे में। जैसे बिरला टायर्स के बारे में मैं शुरू से पूछ रहा था, जब ये, जब, जब ये स्टॉक ऊपर भाग रहा था, आलोक के साथ साथ भाग रहा था, उसके पैरेलल भाग रहा था, तो मैंने उसी वक्त कहा था भाई आप लोगों ने देखा क्या बिरला टायर्स में, आप मुझे कोई तो पॉजिटिव न्यूज बताओ। फिर भी स्टॉक भाई भाग रहा है तो उसमें आप कुछ बोल नहीं सकते, क्योंकि सामने वाला को तो पैसा चाहिए, वो तो पैसा कमा रहा है, रोज पांच परसेंट का परसेंट लगा रहा है।
तो किसी ने इसका फंडामेंटल नहीं देखा इन स्टॉक्स का, ठीक है। अब मैं आपको बताऊं कि पंपिंग एंड डंपिंग का मैं आपको एक ऐसा ऐसा एग्जांपल दूंगा कि आप सुन करके हैरान हो जाएंगे। आप सब लोगों ने Harshad मेहता का नाम सुना होगा। उन्नीस सौ बावन में जो Harshad मेहता ने किया था, ये रहे मिस्टर Harshad मेहता, ठीक है। इन्होंने इतना अच्छा स्कैंडल किया था और इतना जम कर किया था। एसीसी का प्राइस, अभी आप स्क्रीन पे मेरा आ रहा है, लिखा हुआ है, आप देख लीजिए, दो सौ रुपये का जो प्राइस था, शेयर प्राइस एसीसी का, इसको इन्होंने तीन महीने के अंदर नौ हजार रुपये पर पहुंचा दिया। फिर से मैं एक बार बोलता हूं, दो सौ रुपये का प्राइस को इन्होंने पंपिंग करके नौ हजार रुपये पर सिर्फ तीन महीने में पहुंचा दिया। सिर्फ तीन महीने में दो सौ से नौ हजार तक पहुंचा दिया। क्यों? बस कि एसीसी अंडर वैल्यूड है, अंडर वैल्यूड है, और इन्होंने हर जगह न्यूज पब्लिश कराना शुरू किया, हर जगह न्यूज पब्लिश कराना शुरू किया कि भाई ये तो अंडर वैल्यूड है, अंडर वैल्यूड है, अंडर वैल्यूड है, और ऐसा कर करके इन्होंने जो है वो कर दिया। और जैसे ही नौ हजार पे पहुंचा वैसे ही सारा का सारा इन्होंने अपना माल डंप कर दिया। आप सोचिए कि इसमें कितने लोगों ने तो सुसाइड कर लिया। आप न्यूज सर्च करेंगे तो आपको मिलेगा कितने लोगों ने तो सुसाइड कर लिया। ये तो हम अभी पेनी स्टॉक दो रुपए, चार रुपए, पांच रुपए की बात कर रहे हैं। ये लोग स्टॉक में कब से बैठे हुए हैं, जिन्होंने नौ नौ हजार तक जो है शेयर प्राइस पहुंचाया है और लोगों को ये किया। मैं इन जो भी मैं बात कर रहा हूं इनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा ताकि आप लोग भी इस ऑथेंटिसिटी को चेक कर सकें, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं यहां से। अब देखिए दूसरे जो लूटने वाले हैं, तो, तो मैंने पंपिंग एंड डंपिंग की बात की। अब जो कुछ लोग ऐसे लूटते हैं जो कि टिप्स और कॉल एडवाइस देते हैं। क्या क्या है, वो एक प्रीमियम सर्विस चलाते हैं, टेलीग्राम चैनल चलाते हैं। वो आपको बोलेंगे यार मंथली में मुझे आप, अ, इतना पैसा दो, मैं बदले में आपको टिप्स दूंगा कि आप डेली सुबह खरीदो, शाम में बेचो, इंट्राडे करो या बीटीएसटी करो, आज खरीदो कल बेचो, ठीक है। वो ऐसे चलाते हैं। उनको अब कितना उनको नॉलेज है क्या है वो आप देखिए। अब वो करते क्या है कि इन्वेस्टर को चीट करते हैं रोज टिप देने के लिए कि मैं तुमको टिप देता हूं, ये शेयर लो और इतना बढ़ जाएगा। अरे भाई तुम टिप क्यों दे रहे हो, जब तुम्हें पता है कि ये शेयर कौन सा शेयर रोज कितना बढ़ने वाला है, तो तुम खुद पैसा लगाओ, खुद कमाओ, माला माल हो जाओ, करोड़पति हो जाओ। तुमको यूट्यूब पे आकर के या महीने का छह सौ रुपया और आठ सौ रुपया और एक हजार रुपया ले, ले, पे टिप्स देने की क्या जरूरत है यार। तुम तो रोज का तुम कमा सकते हो दस लाख रुपया, फिर तुम ये काम क्यों कर रहे हो? तो इन्वेस्टर को बेवकूफ बनाने की बात होती है। उसके बाद बीटीएसटी कॉल वो भी देते हैं कि भैया मैं बता रहा हूं कल इसका रेट इतना इतना जाएगा, ठीक है। उसके बाद वो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट भी करते हैं। वो आपको बोलेंगे कि आपके पास अगर तीन शेयर है, चार, चार शेयर है आपके पोर्टफोलियो में, तो आप मुझे भेजो, मैं इसका फ्री में करूंगा या मैं इतना चार्ज लूंगा, या दस तीन से ज्यादा होगा तो पर से, पर कंपनी में इतना करूंगा। ऐसे करके वो आपका पोर्टफोलियो मैनेजमेंट भी करने की कोशिश करते हैं। भगवान मालिक है, उनको कितना आता है, क्या पोर्टफोलियो मैनेज करते हैं, I don't know, लेकिन वो ऐसा करते हैं। दूसरा, फेक सेल्फ प्रेजिंग बहुत करते हैं। अब वो क्या होता है फेक सेल्फ प्रेजिंग करके लोगों को फंसाना, मैं आपको समझाता हूं।
अभी मैं ये चैनल चला रहा हूँ Stock Learning, मेरे पास आप सबको पता होगा या नहीं भी होगा तो आप मेरी बात पे विश्वास करें, मेरा ऐसा कोई भी सर्विस नहीं है, मैं ऐसा कुछ नहीं चलाता हूँ जिसमें मैं लोगों को टिप्स और कॉल एडवाइस देता हूँ, मैं कुछ भी नहीं करता हूँ, ठीक है। अब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, अब इस वीडियो में मैं चार लाइन सिर्फ ये बोल दूँ कि दोस्तों सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बधाई देना चाहूंगा कि मैंने कल जो आप लोगों को टिप्स दिया था तो मैंने तीन कंपनी का बताया था, उसमें से दो कंपनी का जो हमारा टारगेट था वो हिट कर गया और किसी दो कंपनी का मैं वो नाम ले लूंगा जिसका टारगेट हिट कर गया। अब क्या होगा कि एक्चुअल में मेरे पास कोई भी वैसा जो है इन्वेस्टर्स या क्लाइंट नहीं था, मैं कोई सर्विस नहीं चला रहा हूं, मगर आपको क्या लगेगा कि अरे यार जरूर इसने किसी को बताया होगा और वो टारगेट जो है वो हिट कर गया होगा, तो आप इस झांसे में आकर के फिर मुझे कॉल करेंगे, मुझे व्हाट्सअप करेंगे, मुझे ये करेंगे। इसको बोलते हैं फेक सेल्फ प्रेजिंग, यानी मेरे पास कुछ नहीं है, मैं सिर्फ बोल रहा हूं ताकि आपको ऐसा लगे कि मैंने बहुत लोगों को टिप्स दिया और वो टिप्स काम कर गया। तो ये होता है फेक सेल्फ प्रेजिंग। अब देखिए ये कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, ये आप भी कर सकते हैं, ये आप भी कर सकते हैं, ये ट्रिक है, ये नौ, ये नहीं है, क्योंकि जो छोटे मोटे जो आते हैं ना, आप जो देखते हैं कि मैं हजार में कर दूंगा, पांच सौ में कर दूंगा, वो ऐसा काम करते हैं। नहीं तो बहुत बड़े बड़े जो है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी हैं जो कि कंसल्टेंसी प्रोवाइड करती है, वो वाकई में काफी जेन्युइन टिप्स देती है, काफी जेन्युइन टिप्स देती हैं। ऐसे लोग भी हैं जो काफी जेन्युइन टिप्स देते हैं, जो बड़े बड़े जो ब्रोकरेज हाउस हैं। मैं उनकी बात नहीं कर रहा है, मैं उनकी बात कर रहा हूं जो कुकुरमुत्ते की तरह जो है यूट्यूब पे चले आए हैं और वहां से रोज टिप्स और कॉल सर्विस देने की बात करते हैं, ठीक है। तो करते क्या है कि जैसे आपके पास मान लीजिए सौ लोगों ने कॉल किया, ये आपका वीडियो देख करके कि सर मुझे भी टिप्स चाहिए, आप मुझे बताइए मैं क्या करूं नहीं करूं, तो बोलेंगे हाँ जी ठीक है हम आपको देंगे, देते हैं। वो करेंगे क्या कि जो सौ लोग हैं उन सौ लोगों में से पचास पचास का दो ग्रुप बना देंगे, बना दिए पचास पचास को अलग। अब उन दोनों को एक ही शेयर बताएंगे, जैसे मान लो बता दिया कि जी तुम ऐसा करो सन फार्मा का शेयर ले लो, ठीक है जी। अब दो ग्रुप हो गया, सौ लोग थे उनको दो ग्रुप में बांट दिया पचास पचास का, उसको सन फार्मा का शेयर जो है वो बता दिया। अब उसमें से पचास को बोलेंगे कि ऐसा करो तुम सन फार्मा बाई बाई कर लो, ये ऊपर जाने वाला है, एक सप्ताह में ये ऊपर जाएगा, दूसरे या तीन दिन में ऊपर जाएगा, जैसा उन्होंने कॉल दिया, इंट्राडे दिया उसके हिसाब से बात करेंगे, बीटीएसटी दिया उसके अनुसार से बात करेंगे। दूसरे को बोलेंगे तुम सन फार्मा सेल कर दो, अभी इसका इंटरनल रिपोर्ट सही नहीं है, इसका जो है कुछ जो है कहीं पे गवर्नमेंट के साथ कुछ पंगा चल रहा है या ये चल रहा है, कहानी बनाएंगे, तो आप इसको सेल कर दो। अब क्या होगा, अब ये होगा कि पचास लोगों को तो बाई करने के लिए बोल दिया, पचास लोगों को सेल करने के लिए बोल दिया, ठीक है, कि ये रेट नीचे आएगा तुम बेच दो, दूसरे को बोलेगा रेट ऊपर जाएगा तुम खरीद लो। तो शेयर मार्केट में कोई भी शेयर होगा उसका दिन भर में या तो रेट बढ़ेगा या तो रेट घटेगा, यही होता है। एक न एक चीज तो होगा, बढ़ेगा या घटेगा, दोनों में से एक चीज तो होगा। तो अगर बढ़ गया तो इधर वाले पचास कस्टमर जो थे वो खुश हो गए, बोले हाँ सर आपने बहुत अच्छा बताया। अगर घट गया तो इधर वाले जो पचास लोग थे वो बोलेंगे हाँ सर आपने मुझे बहुत अच्छा बताया, बस कम से कम पचास कस्टमर तो इसको मिल गए, इनकी दुकान तो चल गई।
ऐसे काम होता है इनका, ऐसे कस्टमर फंसाते हैं, ठीक है। अब वो कस्टमर इनके ज़्यादा दिन टिका हुआ नहीं रहता, वो दो चार दिन में वो निकल जाएगा। अगर उसको दो चार बार अगर सही कॉल नहीं मिला, अगर उसको प्रॉफिट नहीं हुआ, उसने देखा कि ये जो मुझे टिप दे रहे हैं वो टिप काम नहीं कर रहा है, तो वो क्या करेगा, वो इनके यहाँ से निकल जाएगा, ठीक है। लेकिन तब तक चार दिन में फिर ये दस कस्टमर को फंसा लेंगे, बीस कस्टमर को फंसा लेंगे, ऐसा इनका दुकान चलता है। तो होता क्या है, ये पचास कस्टमर तो इनके बनने ही बनने हैं, चाहे बाई वाले चाहे सेल वाले। तो इसमें सेफ्टी क्या करना है, अगर आपको कभी आपका मन करे कि किसी से मैं टिप्स लूँ या कॉल लूँ किसी से, तो आप उससे पूछे कि भैया ऐसा करो ना कि सबसे पहले मुझे ना तुम फ्री ट्रायल टिप्स दे दो, यानी पहले मैं ट्रायल लूँगा, पहले मैं देखूँगा, तुम मुझे दो, मैं दस दिन तक मैं देखता हूँ या एक सप्ताह तक देखता हूँ, अगर तुम्हारा टिप काम करता है तो मैं तुम्हारा जो है सर्विस लूँगा, पेमेंट करूँगा, अगर तुम्हारा टिप्स काम नहीं करेगा तो मैं नहीं करूँगा। ये देखिएगा ट्रायल टिप्स देने से भाग जाते हैं, ये ये नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि इन्हें पता है कि मेरा टिप्स जो है वो मैं दस दूँगा तो उसमें से एक काम करेगा। अब हम आगे आते हैं। अब आगे देखिए मैं बात करता हूं, कुछ हमारे बाबा जी लोग हैं जो कि फेक ट्यूब है वो वीडियो पर अपलोड करते हैं। अब आपको मैं दिखाता हूं आप लोग कैसे जो है वो चक्रों में पड़ते हो, और वो अजीब अजीब सी इतने अच्छी अच्छी चीजें लिख करके वो यूट्यूब पर वीडियो डालेंगे कि आप देख करके आपको लगेगा वाह क्या बात है, ये तो इतना अच्छा इतना आसान रास्ता बता रहा है पैसा कमाने का कि बस कर ही डालते हैं जो ये बोल रहा है, उसके बाद तो लाइफ बन जाएगी। देखिए ये देखिए, एक रुपये से भी कम भाव पे पाँच दमदार पेनी स्टॉक्स वर्चुअल डेब्ट फ्री दो हजार रुपये लगा सकते हो, रिस्क भी रिवार्ड भी। वाह क्या बात है, देख लिया आपने। ये मैंने यूट्यूबर का नाम वगैरह मैंने काट दिया है, मैं सिर्फ आपको दिखा रहा हूं कंटेंट कि किस तरह का ये जो है लुभावने वाले जो है वो कंटेंट डालते हैं, ताकि जिनको थोड़ा सा वो जो मार्केट में भी नए हैं वो देख करके बिल्कुल उनको लगे अरे यार क्या कितनी अच्छी तो बात, एक रुपया से भी कम भाव का शेयर बता रहा है, है ना। दूसरे देखिए, ये देखिए, भागेगा रुचि सोया से भी तेज, पांच हजार का इन्वेस्टमेंट दो साल में बनेगा एक करोड़, मौका ना गवाएँ। ये देखिए, मतलब पांच हजार लगाइए दो साल में एक करोड़, क्या बात है, क्या बात है, है ना। अच्छा, और उसके बाद इनकी पढ़े लिखे इतने हैं कि मौका ना गवाएँ, इनको गवाएँ भी लिखने नहीं आ रहा है, गवाएँ लिखे हैं। अब ये सोचिए कि आपको क्या सलाह देंगे, और इनके चक्करों में लोग पड़ जाते हैं और ऐसे कन्विंस हो जाते हैं। मेरे पास कितने लोग व्हाट्सएप करते हैं या किसी के पास फोन नंबर है, मुझे फोन करते हैं, सर फलाना शेयर का थोड़ा सा बताइए सर क्या है, मैं सोच रहा हूं मैं ले लूं। कुछ लोग तो ले लेते हैं, उसके बाद फोन करते हैं, और जब नीचे जाता कहता है सर मैंने तो ले लिया था उसका और उसके बाद जो ऐसे ऐसे हो गया था, तो कैसे लेते हैं? तो इन लोगों के बोलने से लेते हैं। ये देखिए पांच हजार दो साल में एक करोड़, वाह वाह क्या बात है यार, मैं भी पचास हजार लगा दूं इसमें तो मेरा भी कम से कम दस करोड़ हो जाएगा। पचास पैसे का स्टॉक, निवेश एक हजार, कमाई तीस लाख। देखिए इससे अच्छा कहां मिलेगा आपको, पचास पैसे का स्टॉक में तीस लाख की कमाई हो रही है, वाह वाह। अब आइए, चले तो चाँद तक पेनी स्टॉक दस रुपया, हम इनको तो भी नहीं लिखने आया है तो ठीक है, and he is suppose to be an adviser, कि मैं एडवाइस कर रहा हूं शेयर का। क्या शेयर का एडवाइस करेंगे भैया, कम से कम पढ़ लिख तो लो। अब आओ, दो महीने में एक लाख को पांच लाख करने वाला पेनी स्टॉक में अब, अब क्या निवेश करें, असली एडवाइस सबूत के साथ। यानी दो महीने में एक लाख को पांच लाख बना रहे हैं ये, क्या बात है। कुछ होगा वो पोटली वोटली या झोला वोला उसमें इधर से डालते होंगे एक लाख, या इनके पास भी हो सकता है वो आलू से सोना बनाने वाली मशीन होगी इनके पास। आइए अब इनको देखिए, four absolutely debt free penny stocks, लंबी अवधि का खिलाड़ी है, छप्पड़ फाड़ मुनाफा दे रहा है, हिम्मत है तो धैर्य से माल उठा रखें। वाह, इनको धैर्य भी लिखने नहीं आ रहा है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे लोग हैं और इनको बहुत अच्छे मतलब सब्सक्राइबर्स हैं इनके, इनको व्यूज बहुत मिलता है, इनको लाइक बहुत मिलता है। और सबसे ताजुब की बात है और हंसी आती है कि लोग इनसे पूछते हैं कि सर क्या करें, सर कुछ इस पे वीडियो बनाओ, सर कुछ उस पर वीडियो बनाओ। तो ये लोग जो है वो फंसा रहे हैं हमारे काफी जो है निर्दोष भाइयों को, ये अच्छी बात नहीं है। अब आइए आगे आते हैं। तो अब आपको करना क्या है, इन सबसे बचना है तो पहले तो पंपिंग एंड डंपिंग को समझिए। जो भी अगर पेनी शेयर, अगर आप पेनी स्टॉक मिलता है तो आप उसका फंडामेंटल देखिए। दूसरी बात कि आप इन जो जो बाबा है ना, ये बाबा नहीं है, ये लोग जो यूट्यूब पे जो अभी आपको मैंने दिखाया, ये लोग हैं, ये बाबा बंगाली हैं। बाबा बंगाली जानते हैं ना आप, तांत्रिक बाबा बंगाली। आप कहीं भी जाएंगे तो आप देखेंगे दीवारों पे लिखा होगा कि अगर आपको परीक्षा में पास होना हो, अगर आपको भूत भगाना हो, या अगर आप किसी से प्रेम करते हो, किसी को अपने वश में करना हो, या कोई आपको गुप्त रोग हो गया हो, या आपको बाहर कहीं विदेश जाना हो, कुछ भी करना हो, बाबा बंगाली के पास एक बार चले जाइए और वो बाबा बंगाली के पास सब चीजों का उपाय है। वैसे ही ये भी शेयर मार्केट के बाबा बंगाली हैं ये लोग। इन लोगों का एडवर्टीजमेंट ऐसा ही होता है, माला माल दो लाख में, बीस रु-, बी-, बीस रुपए का स्टॉक में करोड़पति, ये लोग का वैसे ही रहता है, ठीक है। अब आते हैं आगे, तो आपको क्या करना है, आपको हमेशा ऑथेंटिसिटी को चेक करना है। मेरे नए जो इन्वेस्टर्स मित्र हैं उनको हमेशा ऑथेंटिसिटी को चेक करना है कि जो बोल रहा है वो सही है या गलत है। अब देखिए आप, always verify the authenticity of news और ऑफरिंग। जो भी कुछ ऑफर कर रहा है ना कि मैं आपको ये करवा दूंगा, तो आप उसको चेक कीजिए कि कितना जेन्युइन है, कितना सही बोल रहा है ये। उसके बाद ऐसे नहीं, चाहे आपको व्हाट्सएप पे भी कोई मैसेज आता है, आपका व्हाट्सएप तो आपको पता ही सोशल मीडिया में तो बहुत ज्यादा र्यूमर फैलाया जाता है और र्यूमर अस्सी परसेंट तो र्यूमर्स ही होते हैं सोशल मीडिया में। उसके बाद है कि अगर न्यूज ऑथेंटिक होगा तो ये आपको एक जगह पे नहीं, मीडिया में हर जगह पे मिलेगा। यानी आपको इकोनॉमिक टाइम्स में मिलेगा, आपको बिजनेस स्टैंडर्ड्स में मिलेगा, आपको ये मनी कंट्रोल पे भी मिलेगा, हर जगह पे मिलेगा। तो आप देखिए कि कहां कहां ये न्यूज अवेलेबल है। इससे आप क्या होगा कि उसकी ऑथेंटिसिटी जो है वो और भी ज्यादा वेरीफाइड होगी, ठीक है।
अब जैसे देखिए, आज मैंने एक देखा कि फ्यूचर रिटेल बनेगा मल्टीबैगर, फ्यूचर ग्रुप के शेयर होल्डर्स को मिलेंगे रिलायंस के शेयर्स। क्या है शेयर स्वैप की न्यूज, फ्यूचर रिटेल्स में लगा अपर सर्किट। ये मैंने देखा, मैंने कहा कि मैं थोड़ी मैं थोड़ा मैं पता कर लूं, तो मैंने जब देखा तो मुझे ये इकोनॉमिक टाइम्स के अंदर मुझे ये चीज मिल गया कि Reliance and Future Retail in the process of finalising share swap deal, यानी जो ये यूट्यूबर भाई साहब करने की कोशिश कर रहे हैं वही इस न्यूज में भी है। तो एक ऑथेंटिसिटी चेक हुई। अगर आप इंग्लिश नहीं पढ़ना जानते हैं, आप हिंदी वाले पेपर में देखिए, ये देखिए, आप हिंदी वाले पेपर में भी आपको जो है सो न्यूज मिल सकता है। तो आप इन सब चीजों से अगर बच के रहेंगे, आपका पैसा है, अगर आप खुद ध्यान नहीं देंगे तो दो लोग लूट लेंगे। और ये पेनी स्टॉक, पेनी स्टॉक के चक्कर में ज्यादा मत पड़िए। अगर पढ़ना भी है तो पेनी स्टॉक का जो है वो थोड़ा सा एनालिसिस कर लीजिए फंडामेंटल इसका। अगर आप कहेंगे तो मैं आगे भी आ, इस पे भी वीडियो बनाऊंगा कि किसी भी कंपनी का fundamental analysis कैसे करें, मैं इसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा, ठीक है ना। तो अपना पैसा जो है वो आप खुद बचाइए, खुद कोशिश कीजिए, इन लोगों के चक्कर में आप ना पड़े। ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया था कि मैं देख रहा हूँ काफ़ी लोग फंसे हुए हैं पेनी स्टॉक्स में, काफ़ी लोग फंसे हुए हैं। तो आप इन सब चीज़ों पर ध्यान ना दें, जो भी ये पोस्ट करते हैं या जो भी पंपिंग डंपिंग की बात समझिए कैसे क्या होता है, ठीक है। तो इसी के साथ मैं आज का वीडियो मैं ख़त्म करता हूँ। और ये जो मैं मैंने बताया है, ये मैं मैंने किसी को कहीं भी investment करने की सलाह नहीं दी है। अगर आपको कहीं investment करना हो तो आप अपने किसी financial advisor से या फंड मैनेजर से एडवाइस लेकर के ही जो है वो इन्वेस्ट करें, ठीक है। और मेरे चैनल को आप अगर चाहते हैं कि मैं कोई भी नया वीडियो डालूं और तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक भी करें, और अगर डिसलाइक करते हैं तो मुझे कारण भी बताएं कि इसको आपने क्यों डिसलाइक किया। इसी के साथ मैं अब अपना ये वीडियो यहीं पे ख़त्म करता हूँ। नमस्कार, जय भारत, जय हिंद, वंदे मातरम।